बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम, welcome in my Kanzurehman Cooking Valley. आज मैं आपको सिखाऊंगी दो तरह से दही जमाना। लेकिन इससे पहले अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ में मौजूद बेल आइकन को प्रेस कीजिए ताकि मेरी हर आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको पहले मिल सके। तो चलिए सबसे पहले हम दही जमाने के लिए दूध को बॉयल कर लेते हैं। फ्लेम को मैंने ऑन कर लिया है और पतीली के अंदर मैं वन के जी दूध ऐड कर रही हूँ और दूध में बॉयल आने तक हम इसका वेट करते हैं। देखिए दूध में बॉयल आ चुका है। अब मैं फ्लेम को इतना कर दूँगी कि दूध पकता रहे, इसमें उफान ना आए, क्योंकि हमें इसे रिड्यूस करना है, इसलिए मज़ीद टेन मिनट्स पकने देंगे। इस तरह पकाने से दही हमारा थिक एंड क्रीमी बनेगा। देखिए ये दूध बहुत अच्छी तरह से पक चुका है। अब मैं फ्लेम को कर देती हूँ ऑफ़। दूध को हम अच्छी तरह से फेंट लेते हैं ताकि दही पर अच्छी सी मलाई आ जाए। मैंने यहाँ दो बॉल लिए हैं आपको ये दिखाने के लिए कि मिट्टी के बर्तन में जैसा दही जमता है वैसा ही दही स्टील के बर्तन में भी जमता है। बाज़ लोगों के पास मिट्टी का बर्तन नहीं होता तो वो स्टील के बर्तन में भी दही जमा सकते हैं। दूध को मैंने अब दोनों बर्तनों में डिवाइड कर दिया है। स्टील के कटोरे में मैं मीठा दही जमा रही हूँ, इसलिए मैं वन टेबल स्पून चीनी ऐड कर रही हूँ। मीठा दही भी बहुत टेस्टी लगता है। रमज़ान में आप मीठा दही जमा कर सहरी में पराठों के साथ खा सकते हैं। दूध को हम नीम गर्म होने देते हैं। देखिए दूध नीम गर्म हो गया है। अब मैं दोनों बॉल में हाफ हाफ टेबल स्पून दही ऐड कर रही हूँ। दही ऐड करने का सही मेथड ये है कि हमारे बॉल के ऊपर जो ये मलाई आ गई है उसे एक साइड से थोड़ा सा हटाकर हम इसमें दही ऐड कर देंगे। दही को पूरे दूध के अंदर हिलाना ज़रूरी नहीं है, बस आप एक साइड से दही को ऐड कर दीजिए। अब मैं इन्हें ढक्कन से कवर करके कपड़े से भी कवर कर दूंगी, क्योंकि मौसम अभी ठंडा है इसलिए हमें इसे कपड़े से भी कवर करके रखना होगा। छः से सात घंटे के लिए मैंने इसे कवर करके रख दिया है। देखिए सात घंटे हो चुके हैं। अब हम दही की कंडीशन देखते हैं। देखिए अल्हम्दुलिल्लाह दही हमारा क्रीमी और हार्ड जमा है। दोनों दही बहुत ही अच्छे जमे हैं। अब मैं इन्हें आपको स्पून की मदद से भी निकाल कर दिखाती हूँ। देखिए स्टील के बर्तन में भी वैसा ही दही जमा है जैसा मिट्टी के बर्तन में जमता है। अब हम इस दही को भी देख लेते हैं। देखिए ये दही भी कितना क्रीमी और ज़बरदस्त जमा है। आप एक बार मेरे बताए हुए मेथड से इसे ज़रूर ट्राई कीजिएगा और मुझे कमेंट्स में लाजमी बताइएगा कि आपका दही कैसा जमा। अगर मेरी रेसिपी आपको पसंद आए तो इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। अपना बहुत ज़्यादा ख्याल रखिए। इंशाअल्लाह मिलते हैं नेक्स्ट रेसिपी के साथ। अल्लाह हाफिज़।